मंडियों में बढ़ गई लहसुन की सप्लाई, लेकिन व्यापारियों को उम्मीद कि फिर भी बनी रहेगी तेजी। दरअसल तीन महीनों में पहली बार कृषि उपज बाजार समिति यानी एपीएमसी परिसर के भीतर वाशी थोक प्याज आलू बाजार में लहसुन की सप्लाई में तेजी देखने को मिली है, जिससे उसकी खरीद कीमत में कमी आई है। बढ़ी हुई उपलब्धता के बावजूद व्यापारियों का सुझाव है कि खुदरा विक्रेताओं को तत्काल कीमत में राहत नहीं मिलेगी। एपीएमसी के अधिकारियों के अनुसार बाजार में लगभग 225 टन लहसुन की आमद देखने को मिली है। वहीं गुरुवार को सप्लाई में सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिली, जो 200 टन से अधिक हो गई। सप्लाई में इस उछाल ने औसत खरीद मूल्य को 210 रुपये प्रति किलोग्राम के उच्चतम स्तर से घटाकर 145 रुपये प्रति किलोग्राम पर कर दिया है। अधिकारियों का कहना है कि जनवरी के शुरू में लहसुन का स्टॉक कम हो गया था। वहीं 22 जनवरी की तुलना में अब आवक में सात गुना वृद्धि हो चुकी है, जब केवल इकतीस दशमलव चार टन ही बाजार में पहुंचा था। दरअसल फरवरी में खुदरा लहसुन की कीमतें चार सौ अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई थी, लेकिन हाल ही में नई फसलों के आगमन ने बाजार को एक बार फिर से पुनर्जीवित कर दिया है, व्यापारियों को वापस अट्रैक्ट किया है। ऐसे में व्यापारियों का कहना है कि सप्लाई बढ़ने के बावजूद भी कीमतों में ज़्यादा गिरावट की उम्मीद नहीं है। हालांकि लहसुन की निर्यात मांग अच्छी खासी निकल रही है, जिसके चलते आगे कीमतों में सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.